दोस्तों मेरे पास है यहाँ पर vu premium की 4K TV और इस टीवी को मैं तकरीबन दो महीने से भी ज़्यादा हो गया और इसको मैं रेगुलरली अपने डेली यूज़ में एज अ टेलीविज़न यूज़ कर रहा हूँ। और आज के वीडियो में मैं आपको दूंगा मेरा ऑनेस्ट रिव्यू इस टीवी से रिलेटेड और इसी के साथ ही साथ मैं बताऊंगा आपको इसकी स्टॉक अवेलेबिलिटी के बारे में जो हमें अपडेट मिली है व्यू की टीम से। इसी के साथ ही साथ अगर आपको ये टीवी नहीं मिली है तो आप कौन सी टीवी ले सकते हो, तो सब कुछ बताएंगे इसी वीडियो में। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टनटना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत करें टीवी के बूटिंग टाइम को लेके, तो जो मैंने एक्सपीरियंस किया कि एटलीस्ट आप जब भी टीवी को स्विच ऑन करते हैं तो उस समय एटलीस्ट थर्टी सेकेंड्स तो लगते ही है इस टीवी को स्विच ऑन होने के लिए, बूटिंग होने के लिए उतना टाइम लगता ही है हमेशा। उसी के बाद अब मैं बात करूँ जब टीवी स्विच ऑन हो जाती है तो यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो वहाँ पे मैंने एक्सपीरियंस किया कि यूज़र एक्सपीरियंस बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है, कोई भी प्रकार का लैग देखने नहीं मिला, कुछ भी एंगल से टीवी हैंग नहीं हो रही थी, तो सब कुछ परफेक्टली चला। यहाँ पर मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। और बात कर ले यहाँ पे कुछ ऐप्स के बारे में, तो यहाँ पे हमको काफ़ी ऐप्स देखने मिल जाते हैं। और जो प्ले स्टोर है इस टीवी का, उसमें मतलब जितने भी रिक्वायर्ड ऐप्स होते हैं एक एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से, काफ़ी कुछ ऐप्स आपको देखने मिल जाएंगे। और कंटेंट प्रोवाइडर को ले लीजिए, गेम्स वगैरह ले लीजिए, न्यूज़ वगैरह, मूवीज़ जो भी है, आपको जितने भी रिक्वायर्ड ऐप्स होते हैं आपको इस टीवी में देखने मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इस टीवी में जियो टीवी भी इंस्टॉल किया हुआ है। तो इसका मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना कि कैसे आप साइड लोड करके जियो टीवी इंस्टॉल कर देते हो, तो उसका यहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा आई बटन में, वहां पे जाके चेकआउट कर लीजिए। और जब हम बात करें ऐप्स के बारे में, तो यहाँ पे इस टीवी में दो जीबी का रैम और सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज है। एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से ठीक है, लेकिन समझ लो आपको कुछ और ऐप्स डाउनलोड करने हैं और आपको इंटरनल स्टोरेज बढ़ाना है, तो वो भी आप इस टीवी में पॉसिबल है। आपको एक पेन ड्राइव यूज करना पड़ेगा जो डेडिकेटेड एक स्लॉट में ऑक्यूपाइड होगा हमेशा के लिए, और आप जो भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करोगे, इंस्टॉल करोगे, वो उसी पेन ड्राइव के स्टोरेज में ही होगा। तो ये आप आसानी से कर सकते हो। तो इसमें आपको एक्सपांड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है इस टीवी में। और बात करें यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग टीवी के पिक्चर क्वालिटी के बारे में, तो दो महीनों में मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। पिक्चर क्वालिटी नो डाउट बहुत ही बढ़िया है। डॉल्बी विजन का सपोर्ट आपको इस टीवी में देखने मिल जाएगा और कंटेंट बहुत ही अच्छी तरह से प्ले होते हैं डॉल्बी विजन वाले। आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा पिक्चर क्वालिटी के मामले में, वहां पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये टीवी आती है वीए पैनल के साथ, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ जाएगा व्यू एंगल्स के बारे में, जहां पे आप समझ लो आप अगर सामने से बैठ के टीवी देख रहे हो तब तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, लेकिन अगर आपका रूम बड़ा है और लोग साइड से बैठ के देखने वाले तो वहां पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ जाएगा पिक्चर क्वालिटी के बारे में। तो ये एक छोटी सी मतलब मेरे को माइनस पॉइंट लगा व्यू एंगल्स के बारे में। ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम हर एक वीए पैनल में, ऐसा नहीं कि सिर्फ यही टीवी में है, तो और तो कुछ ऐसा मुझे लगा नहीं पिक्चर क्वालिटी के मामले में। बात करें यहाँ पे अदर कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, जहाँ पे Amazon प्राइम, नेटफ्लिक्स, तो वहाँ के कंटेंट भी बहुत ही अच्छे तरह से प्ले होते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। और ये टीवी का ऑलरेडी एल वन सर्टिफिकेशन तो हो गया, जो वॉइड वन एल वन सर्टिफिकेशन है वो तो हुआ ही है। तो यहाँ पे आपको एच डी कंटेंट भी देखने मिलेगा इस टीवी में। और इसी के साथ ही साथ जब हम बात करें पिक्चर क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पे उनके अदर मोड्स को कैसे भूल सकते हो जो इस टीवी में आपको देखने मिल जाएंगे। तो इसका एक्चुअली मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि मुझे कौन से पिक्चर सेटिंग्स या पिक्चर मोड्स जो अच्छे लगे इस टीवी में, तो ऊपर मैं लिंक कर दूंगा, उसको जरूर चेकआउट कीजिए, आपको काफी हद तक हेल्प मिल जाएगी। अगर आप ये टीवी लिए हो या फिर लेने का प्लान कर रहे हो, अगर आपको फ्यूचर में मिलती है तो उस समय आप ये पिक्चर सेटिंग जरूर अप्लाई कीजिए, काफी हद तक हेल्प हो जाएगी। और अगर आप लोग सोच रहे हो कि पेन ड्राइव से मूवी अगर हम लोग प्ले करें इस टीवी में तो फिर किस ढंग से काम करती है, प्रॉपर चलता है या नहीं, तो इसका जवाब है हाँ, प्रॉपर चलता है, लेकिन आपको एक पर्टिकुलर ऐप चाहिए वीएलसी प्लेयर, जो आपको इस टीवी में इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आप इसके डिफॉल्ट ऐप से ओपन करते हो तो वहां पे कुछ कुछ फॉर्मेट नहीं सपोर्ट करते, जैसे कि एमकेवी फॉर्मेट है, वो डिफॉल्ट जो ऐप है इस टीवी में मीडिया ओपन करने के लिए वो नहीं चलेगा। तो इस, इसमें मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक वीएलसी ऐप डाउनलोड कर लो इस टीवी में और उसके थ्रू वहां पे मूवीज वगैरह ओपन करो, बहुत ही अच्छी तरह से प्ले होते हैं, no lag nothing, ten out of ten. तो दोस्तों ये बातें होगी पिक्चर क्वालिटी के बारे में। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं साउंड क्वालिटी और साउंड टेस्टिंग के हिसाब से मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा साउंड इस टीवी का बहुत ही अच्छा है, डॉल्बी डिजिटल टेक्नोलॉजी के साथ आने वाली टीवी है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैंने एक्सपीरियंस किया जो मतलब आप समझ लो Amazon प्राइम या नेटफ्लिक्स से कोई भी कंटेंट देख रहे हो तो उस समय आपका जो ऑडियो है एटलीस्ट 50% यूटिलाइज हो ही जाता है, मतलब 50% के ऊपर ही आपको रखना पड़ेगा ऑडियो, नहीं तो उससे अगर कम रखोगे तो आपको थोड़ा डायलॉग्स वगैरह अच्छे से नहीं सुनाई देते। तो मैंने जहां तक हर एक तरह का मैंने कंटेंट प्ले किया, मतलब नाइन्टीज़ के मूवी प्ले किए, लेटेस्ट वेब सीरीज भी प्ले किए, लेटेस्ट मूवीज भी प्ले किए, और वहां पे मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा कि भाई आपको मिनिमम 50% का वॉल्यूम तो चाहिए, उससे अगर कम करोगे तो जैसा मैंने कहा कि डायलॉग्स वगैरह थोड़ा साउंड मतलब बेकार हो जाता है, तो वो आपको एक ध्यान रखना है। मतलब ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ा सा अजीब लगता है कि आपको 70-80 तक भी कभी कभी जाना पड़ता है, डिपेंड करता है कि आप कौन सा कंटेंट देख रहे हो तो और कौन से प्लेटफॉर्म पे देख रहे हो, Amazon पे देख रहे हो या नेटफ्लिक्स से, तो वहां पे मतलब 50 मैं मिनिमम बोल रहा हूँ कि अरे 50 तो आपको कोई भी कंटेंट प्रोवाइडर पर लगेगा। लेकिन ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं होती यूट्यूब पे। अगर आप यूट्यूब पे कोई भी कंटेंट देख रहे हो तो वहां पे उस समय I think 20-30 पे भी रखा वॉल्यूम तभी भी प्रॉपर आता है, लेकिन जब दूसरे कंटेंट प्रोवाइडर आप यूज करते हो तो इस समय आपको वॉल्यूम एटलीस्ट 50 के ऊपर ही रखना होगा। और ऑडियो के मामले में एक और चीज मैं कहना चाहूंगा, समझ लीजिए आप कोई भी मूवी देख रहे हो उस समय कोई भी सॉन्ग आता है तो ऑल ऑफ सडन जो वॉल्यूम है बढ़ जाता है, अगर क्योंकि आपने ऑलरेडी 50 के ऊपर रखा होता है क्योंकि आपको डायलॉग्स और फिर जो भी है कंटेंट सुनने के लिए, लेकिन अगर कोई मूवी का सॉन्ग्स वगैरह आ जाता है बीच में तो उस टाइम पे ऑडियो बहुत ही बढ़ जाता है, उस समय आपको कम करना पड़ता है ऑडियो। तो वो एक मतलब मेरे को थोड़ा सा अजीब लगा। एक्चुअली में ये ऑटो एडजस्टेबल होता तो बहुत ही अच्छी बात होती, बट अभी फिलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर शायद फ्यूचर में कुछ अपडेट के थ्रू हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात होगी। और जब मैं अपडेट की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे इस टीवी में मैंने अपडेट्स भी चेक किए। फिलहाल लास्ट के दो महीने में मतलब जो भी अपडेट्स आ, मतलब मुझे नहीं मालूम आए कि नहीं आए, लेकिन यहाँ पे सिस्टम अपडेट में बता रहा है कि your TV is up to date. और दोस्तों बात करें यहाँ पे स्क्रीन मिररिंग और क्रोम कास्ट के बारे में, तो दो की दोनों ही चीज़ मैंने बहुत ही बढ़िया से एकदम दबा के यूज़ किए काफ़ी दिनों तक, और वहाँ पे मैंने एक्सपीरियंस किया कि हल्का सा आपको कुछ मिली सेकेंड्स का लैग देखने मिलता है। I think वो एक्सेप्टेबल भी है और इजीली आप निगलेक्ट भी कर सकते हो, तो उसमें आपको ऐसा कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बहुत ही अच्छी तरह से काम करते हैं। और यहाँ पे इस टीवी है, ये टीवी आती है Google assistant voice enable remote के साथ, तो ये भी मैंने ट्राई किया, काफ़ी बार चला, काफ़ी बार नहीं चला। तो उस समय मुझे लगता है कि शायद मैं प्रॉपर बोल नहीं रहा था या फिर ये समझ गूगल असिस्टेंट बराबर समझ नहीं रहा था। तो अगर मुझे इसको रेट करना पड़े वॉइस असिस्टेंट के फीचर को, तो मैं इसको रेट करूंगा टेन सेवन आउट ऑफ टेन। जब मैं बात करूँ यहाँ पे रिमोट के बारे में, तो एक चीज़ मैं मतलब पर्सनल एक्सपीरियंस से कहना चाहूँगा, ये रिमोट फिलहाल बहुत ही हैंडी है और बहुत ही कंफर्टेबल है और स्मूथ भी इसका जो नेविगेशन है सब कुछ प्रॉपर है। लेकिन जब मैं रात में समझ लो सब लोग लाइट वगैरह बंद करके हम लोग मूवी देख रहे थे DDLJ, तो उस टाइम पे ऐसा हुआ कि मतलब मुझे वॉल्यूम कम ज़्यादा करना था क्योंकि सॉन्ग आ गया अचानक से, और उस समय में मैंने थोड़ा मतलब गलती हो गई और मतलब रात में अभी समझ में नहीं आता कि कौन सा बटन दबाना है। हालांकि इस टीवी में यहाँ पे रिमोट में कुछ जैसे कुछ बोलते हैं ना ऐसा डॉट डॉट दिए जिससे हम पता कर सकते हैं रात में भी कि भाई यहाँ पे वॉल्यूम वाला है, यहाँ पे चैनल वाला है, तो ऐसा थोड़ा बहुत कर सकते हैं, लेकिन उतना यूजफुल नहीं लगा मुझे। तो उस समय गलती से बोलते हैं ना ये बट होम बटन दब गया और मज़ा किरकिरा हो गया, क्योंकि वापस से आप अमेज़न प्राइम पे आओगे, वापस से मूवी सेलेक्ट करोगे, रिज्यूम करोगे, तो वो थोड़ा सा, और आप मूवी के बीच में जब भी होता है ना तो बहुत ही बेकार लगता है। इसी के साथ ही साथ आगे बढ़े और बात करें यहाँ पे कुछ कनेक्टिविटी के मामले में, तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा जब भी आप टीवी स्विच ऑन किया, जब भी मैं टीवी स्विच ऑन करता हूँ तो उस समय जो वाईफाई का जो कनेक्शन है इसको कनेक्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर समझ लो मतलब मैंने टीवी ऑन है ऑलरेडी वो थर्टी सेकेंड्स तक तो लेती है टीवी ऑन होने के लिए, और जैसे ही ऑन होती है आप समझ लो मैंने यूट्यूब का डेडिकेटेड यहाँ पे बटन दिया वो दबा दिया या प्राइम वीडियो दबा दिया, स्क्रीन पे मैसेज आता है कि your internet is not connected please try again. तो वो मतलब ऐसा है कि जो कनेक्टिविटी है इंटरनेट की उसको कनेक्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और ये काफ़ी लोगों के साथ भी हो रहा है, क्योंकि मेरे काफ़ी जो फ्रेंड्स है और जो व्यूअर्स है वो लोग ने भी मुझे कमेंट्स में बताया है। तो और अब यहाँ पे बात करें इस टीवी के स्टॉक के बारे में, जो मतलब काफ़ी दिनों से आउट ऑफ स्टॉक चल रही है या फिर ब्लैक मार्केटर्स जो भी इन्वॉल्व होकर इस टीवी को हाई प्राइस से बेच रहे हैं। इसके लिए मैंने व्यू टीम से भी कांटेक्ट किया और उस समय व्यू टीम का कहना है कि भाई इस समय उनको भी नहीं पता है कि स्टॉक कब आएगा। तो जो लोग वेट कर रहे हैं तो मैं आई थिंक उनको सजेस्ट करूंगा अब बहुत हो गया, क्योंकि काफ़ी लोग, कितने लोग इस टीवी का वेट कर रहे हैं। आई थिंक दो पिछले दो महीने जब से आई थिंक वो अल्ट्रा लॉन्च हुई है, vu ultra ग्यारह दस जून को आई थिंक लॉन्च हुई थी, हाँ उस समय से लोग अभी तक वेट कर रहे हैं। तो मुझे लगता है और आपको टीवी नहीं मिल रही तो इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरी कोई भी ऑप्शन नहीं है आपके पास। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहना चाहूँगा अवेलेबिलिटी के बारे में, यहाँ पे अवेलेबिलिटी का कुछ भी कंफर्मेशन ना मेरे पास है ना व्यू टीम के पास है। तो फिर यहाँ पे मतलब जो कंपनी है वही रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो यहाँ पे मैं और क्या कहूँ, तो आप समझ ही जाओगे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें कुछ ऑल्टरनेट ऑप्शन के बारे में, अगर आपको ये टीवी नहीं मिल रही है या फिर अगर ब्लैक मार्केटर्स भी बेच रहे हैं वो भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि ये टीवी हाई प्राइस के लिए डिजर्व नहीं करती। यहाँ पे करे तो करे क्या करे, तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि भाई हाईसेंस की टीवी ले सकते हो, लेकिन उसका भी वही झोल झाल चल रहा है कि वो भी आउट ऑफ स्टॉक चल रही है। व्यू तो ऑलरेडी है ही है, और जो अवेलेबल है वो ब्लैक मार्केटर्स तो ले ही चुके, मतलब लेके बेच रहे हैं भाई महंगे प्राइस पे। तो ऐसे सिचुएशन में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप तोशिबा की टीवी ले सकते हो। मैंने पूरा डिटेल एक रिव्यू वीडियो बनाया है, ऊपर लिंक कर दूंगा, वो चेकआउट कर लीजिए। बहुत ही बढ़िया प्राइस है। मतलब मुझे ये लगता है कि व्यू की टीवी, हाईसेंस की टीवी और अगर मैं तोशिबा की टीवी रखूं तो यहाँ पे मुझे कुछ ही डिफरेंस नज़र आते हैं। प्राइसिंग ऑलमोस्ट सबकी सेम है, एक दो हज़ार का फ़र्क होगा, लेकिन picture quality, audio, design, looks, remote का एक्सपीरियंस सब कुछ बहुत ही बढ़िया है। खाली डिफरेंस है तो यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, जहां पे आपको हाईसेंस और व्यू दे रहा है एंड्रॉइड का ऑपरेटिंग सिस्टम, वहां पे तोशिबा आपको दे रहा है विडा ऑपरेटिंग सिस्टम। हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम का प्लस एंड माइनस पॉइंट होता है। वहां पे आपको लिमिटेड ऐप्स देखने मिलते हैं, लेकिन जो बोलते हैं ना ऑपरेटिंग सिस्टम का जो एक्सपीरियंस है बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही स्मूथ है, और जो टाइम हो लगता है बूटअप होने के लिए वो बहुत ही कम है, और लॉन्गर रन के लिए ऐसी टीवी बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है। This is similar to LG का वेब ओएस टू सैमसंग का टाइजन। तो यहाँ पे तोशिबा ने अपना प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम डाला हुआ है और उस पर अपडेट्स वगैरह भी काफ़ी मिल जाएंगे, लेकिन हर एक टीवी का प्लस एंड माइनस पॉइंट भी होता है। तो उस वीडियो में मैंने अच्छे से बताया है, आप वो वीडियो ज़रूर चेकआउट कीजिए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए कि आपको कौन सा टीवी लेना है। बाकी आपका क्या मानना है इस टीवी के बारे में मुझे ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर आपने ये टीवी ली है, अगर आप और कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, कुछ सवाल सुझाव कोई भी राय हो तो मुझे ज़रूर बताइए। कोशिश करेंगे अगर आपके सवाल ज़्यादा आए तो एक डेडिकेटेड वीडियो ही मैं आपके लिए लेके आ जाऊंगा जहां पे सभी के सारे सवालों को जवाब दे दूंगा। तो बस अब वीडियो को यहाँ पे खत्म करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। और अगर आपको वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके ही जाना।
हमको आपको मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.